हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हम लोग SharePlay with remote control checkout करने वाले हैं, जो कि आप iPhone, आईपैड या दो एप्पल डिवाइसेस के बीच में कर सकते हो। मैंने आपको iPhone mirroring के बारे में पूरा वीडियो बना के बताया, जो आप में से बहुत कम लोगों ने देखा। देखेंगे तो अच्छा है, नहीं देखेंगे तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ये वीडियो जो है उससे ज्यादा अच्छा और एक्साइटिंग होने वाला है। iPhone mirroring में आप iPhone को अपने मैक पे मिरर कर सकते हो और पूरी तरह से ऑपरेट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे shareplay के अंदर आप स्क्रीन मिरर तो कर ही सकते हो, iPhone की आईपैड पे, iPhone की iPhone पे, इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप एनोटेट भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर मुझे किसी को बताना है या iPhone यूजर को बताना है कि यहाँ पे जो है आपको क्लिक करना है, तो आप इस तरीके से एनोटेट कर सकते हैं और ये एनोटेशन देखिए कितना खूबसूरती से गायब हो जाता है। तो ये कैसे पॉसिबल है, आइए स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मेक श्योर आपको करना है कि आपका iPad iPad OS 18 beta 2 पे है, iOS 18 beta 2 पे आपका iPhone चल रहा है, और यहाँ पे आपको एक दूसरे के ऊपर जो है फेस टाइम कॉल कर लेना, मतलब किसी के साथ भी कर सकते हो। मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ एग्जाम्पल देने के लिए। यहाँ पे एक एप्पल आईडी इसमें है, एक एप्पल आईडी इसमें है, तो एक से दूसरे पे मैंने फेस टाइम कॉल कर लिया है। अब यहाँ पे क्या होता है कि हमको हमारे पेरेंट्स है या हमारे कलीग्स है, किसी को भी कोई चीज में हेल्प करनी होती है या बताना होता है या स्क्रीन शेयर करनी होती है, तो हम जो है उसके अंदर इसकी काफी ज्यादा मदद ले सकते हैं। कैसे? अब यहाँ पे एक नॉर्मल फेस टाइम कॉल जो है चल रहा है, आप देख सकते हैं दोनों डिवाइस के बीच में। अब यहाँ पे iPhone का स्क्रीन जो है यहाँ पे हम शेयर करते हैं, तो यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आपको देखने मिल रहा है। इसके अंदर देखिए बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने मिलते हैं shareplay के, लेकिन यहाँ पे मैं शेयर माई स्क्रीन करता हूँ। आज टू शेयर भी कर सकता हूँ, मतलब इसका स्क्रीन इस पे शेयर होगा। शेयर माई स्क्रीन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देखेंगे हमारे आईपैड पे जो है स्क्रीन शेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे ये ब्लर आ रहा है। ब्लर क्यों आ रहा है? क्योंकि हम iPhone के अंदर अब फेस टाइम कॉल के अंदर है। हमको बस स्वाइप करके बाहर निकल जाना है और इसको साइड में कर देता हूँ तो आपको पूरा iPhone जो है यहाँ पे नजर आ रहा है। इसको मैं इस तरीके से डबल टैप करके छोटा या बड़ा कर सकता हूँ और यहाँ पे अगर मैं इसमें से बाहर निकल जाऊँ तो ये देख सकते हैं आप iPhone जो है अब हमारे स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। इसको मैं खींच के बड़ा कर देता हूँ। अब हमारा पूरा iPhone जो है यहाँ पे प्रॉपरली हमको नजर आ रहा है। अब आप क्या कर सकते हैं सबसे पहले वो समझ लीजिए। यहाँ पे आपका iPhone का स्क्रीन जो नजर आ रहा है आपको, आपको किसी को बताना है, आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। सामने वाला बताया मुझे पता नहीं सेटिंग्स का है, तो आपको बस यहाँ पे इस तरीके से एनोटेट करके उनको बताना है। फिर वो अपने फोन पे जो है सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। सेटिंग के अंदर उनको आपको सपोज बताना है कि आपको एक्सेसिबिलिटी में जाना है, वो पर्टिकुलर फीचर को एक्सेस करने के लिए, या एक्शन बटन में जाना है, तो यहाँ पे आप एक्शन बटन पे इस तरीके से एनोटेट कर सकते हो। हर स्क्रीन के हिसाब से कलर भी चेंज होगा और देखिए कितना खूबसूरत एनोटेशन जो है वो यहाँ पे उसके एनिमेशन के साथ चला जाता है। तो यहाँ पे बंदा एक्शन बटन पे क्लिक करेगा और फिर आप उसको बता सकते हैं कि इस तरीके से आप अपने एक्शन बटन को या किसी भी कंट्रोल को सेट कर सकते हैं। अब इसके अंदर और क्या ऑप्शन है देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो है एक मैग्निफिकेशन वाला सिंबल आपको देखने मिल रहा है। इस पे टैप करेंगे तो पूरा स्क्रीन जो है आपके आईपैड का, आपका iPhone जो है वो ले लेगा। और यहाँ पे आप फिर से इसको मिनिमाइज कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कहीं पे डबल टैप करेंगे, जैसे हमको बोलना है कि भाई Instagram ओपन कर ले, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप डबल टैप हो रहा है। सफारी ओपन करने बोलना है तो सफारी यहाँ पे जो है इस तरीके से ओपन हो जाती है। और ना सिर्फ इसके अंदर आप इन ऐप भी जो है ये चीज कर सकते हैं। आपको Instagram के बारे में किसी को बताना है या आपको कैमरा के बारे में किसी को बताना है तो कैमरा ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आप बता सकते हैं कि देखिए एच ई मैक्स जो है इस तरीके से यहाँ पे क्लिक करके आप एनेबल कर सकते हो। इस पे आप डबल टैप कीजिए, यहाँ पे भी बंदा डबल टैप करेगा और इस तरीके से वो सारी चीजें यहाँ पे आपके iPhone पे आप गाइड कर सकते हो, आईपैड पे गाइड कर सकते हो, iPhone रख के आईपैड के ऊपर भी आप उनको बता सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे अब iPhone के अंदर सफारी ओपन कर लूँ और सफारी में चलिए एप्पल डॉट कॉम ही ओपन कर लेते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा वेबसाइट यहाँ पे आता है। वेबसाइट के अंदर भी हम बता सकते हैं कि यहाँ पे हमको क्लिक करना है या यहाँ पे डबल टैप करके ऐसा क्लिक करके बता सकते हैं। अगर हम इसको हॉरिजॉन्टल करते हैं अपने iPhone पे तो हमारे आईपैड पे भी ये पूरा हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, ताकि हम और अच्छे से एक्सप्लेन कर सके सामने वाले को कि देखिए यहाँ भाई ये सपोर्ट है, एप्पल सपोर्ट पे आपको चले जाना है और इस तरीके से करना है। मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल्स बता रहा हूँ। अब इसके अंदर कुछ और ऑप्शंस भी है इसके अलावा, वो भी हम एक एक करके जो है यहाँ पे चेक करेंगे। यहाँ पे आपको ये जो है एक बटन देखने मिल रहा है ऐसा फिंगर का, उसके ऊपर सिंबल है, उस पर टैप कर लेता हूं मैं। और यहाँ पे ये Remote Control को अलाउ करने की परमिशन मांग रहा है, मतलब अपने आईपैड से मैं Remote Control कर सकता हूँ अपने इस iPhone को या अपने फ्रेंड के iPhone को, किसी को भी। तो यहाँ पे अलाउ करने पे ही ये Remote Control होगा। और यहाँ पे देखिए Remote Control एक्टिव दिखा रहा है, आप यहीं से इसको स्टॉप कर सकते हैं। अब Remote Control में क्या है, अगर मैं यहाँ पे ऊपर की तरफ स्वाइप करूँ तो देखिए यहाँ पे मैं वेबसाइट पूरा नेविगेट कर पा रहा हूँ। अगर मुझे इसमें से बाहर निकलना है, मैं बाहर निकल पा रहा हूँ। मेरे iPhone को कंप्लीटली मैं यहाँ से इस आईपैड से कंट्रोल कर सकता हूँ। मेरा iPhone मतलब अगर मैं आईपैड लेके बैठा हूँ, मेरे फ्रेंड का iPhone है, कलीग का iPhone है, मैं पूरा कंट्रोल यहाँ पे कर सकता हूँ। यहाँ पे मुझे कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन खोलना है जैसे सफारी, तो वो भी ओपन हो जाएगा और सफारी के अंदर मैं यहाँ पे फिर इसको पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकता हूँ। इनफैक्ट यहाँ पे मुझे अगर कोई चीज टाइप करनी है तो ये वर्चुअल कीबोर्ड के जरिए से मैं यहाँ पे टाइप भी कर सकता हूँ। सपोज मुझे यहाँ पे Amazon ओपन करना है तो मैं Amazon भी जो है यहाँ पे ओपन करके सामने को बता सकता हूँ कि देखिए प्राइम डे सेल आने वाली है और प्राइम डे सेल यहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। इसमें भी आप हॉरिजॉन्टल कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरीके से आपको अपने फोन को घुमाना है और यहाँ पे अगेन आप हॉरिजॉन्टल भी कंप्लीट कंट्रोल जो है लेके आ सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एनोटेशन करना है तो फिर से इसको टैप करना और फिर एनोटेट करके आपको बताना है। इसको मैं फिर से सीधा कर देता हूँ। अच्छा, जब ये स्क्रीन शेयरिंग हो रही है और Remote Control यहाँ पे मैं अपने आईपैड से अपने iPhone को कर रहा हूँ और उस टाइम पे अगर मैं iPhone पे कुछ करना चाहता हूँ तो वो कैसे होगा। देखिए iPhone के अंदर एक छोटा iPhone बन गया। अब मुझे यहाँ पे अगर कंट्रोल करना है तो इस तरीके से मैं iPhone से भी कंट्रोल कर सकता हूँ, मतलब वो भी कंट्रोल कर रहा है, मैं भी कंट्रोल कर रहा हूँ, सामने वाला बंदा यहाँ से बाहर निकल सकता हूँ। और यहाँ जब मैं कंट्रोल कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिखा आ रहा है यू आर कंट्रोलिंग, लेकिन जब मैं यहाँ से कंट्रोल करूंगा तो यहाँ पे लिखा आ रहा है कि ये जो है यूजर ये कंट्रोल कर रहा है आपके iPhone को। तो आपको पूरी क्लैरिटी मिलती है, पूरी प्राइवेसी मिलती है, प्रॉपरली आपको सारी चीज समझ में आ जाती है। अब अच्छा लगा मुझे फीचर। इसके अंदर बीटा वर्जन भी होने की वजह से थोड़ा सा लैग जो है वो देखने आपको जरूर मिलेगा। जैसे यहाँ पे ये आईपैड प्रो है मेरा, ये भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला है, ये भी प्रोमोशन वाला है। तो यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा स्क्रॉलिंग वगैरह करके आपको दिखाऊं, देखिए थोड़ा सा लैग देखने मिल रहा है। और यहाँ पे मेरा iPhone भी जो है बीटा वर्जन होने की वजह से थोड़ा सा ओवरहीट हो रहा है, लेकिन एक बीटा की बीमारी समझ लीजिए, बीटा वर्जन में ये सारी चीजें होती है, बट ये over a period of time सारी चीजें इसके अंदर प्रॉपर्ली हो जाती है। अभी यहाँ से भी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, यहाँ से मैं अगेन बाहर निकल जा सकता हूँ। एक डाउट आपका गाइस क्लियर कर देता हूँ। आपको लग रहा होगा कि पेंसिल से हम एनोटेट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं जब हम शेयर कर रहे हैं स्क्रीन को। तो यहाँ पे पेंसिल से भी आप जो है एनोटेट कर सकते हो और फिंगर से भी। अब इसके अंदर अगर हम बोले कि इसको हमको बंद कैसे करना है, तो बंद करना भी बहुत सिंपल है। आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। सबसे पहले आप Remote Control जो एक्टिव है उसको स्टॉप कर सकते हैं और यहाँ पे मैं स्टॉप पे प्रेस करूं तो यहाँ पे देखिए Remote Control जो है एंड हो गया, लेकिन हमारा फेस टाइम कॉल अभी भी चल रहा है और अभी भी मैं यहाँ पे एनोटेट करके बता पा रहा हूँ क्योंकि ये जो है टच वाला खत्म हो गया। तो इसको कैसे हम बंद करेंगे, तो इसको हम यहाँ से अपने एंड से भी किल कर सकते हैं, आईपैड से भी आप किल कर सकते हैं। यहाँ पे बस मुझे shareplay को ऑफ करना है और यहाँ पे सारा कुछ ऑफ हो गया और हमारा रेगुलर फेस टाइम कॉल शुरू हो गया, जहाँ पे आप मुझे अभी देख पा रहे हो और यहाँ पे मैं आपको वेव करके हाई बाय कर देता हूँ। अब एक बार हम वीडियो एंड करने से पहले आईपैड की स्क्रीन भी यहाँ पे शेयर करके देखते हैं कि कैसी नजर आती है। शेयर माई स्क्रीन कर देते हैं और यहाँ पे स्क्रीन शेयरिंग जो है आईपैड की ये हमारे iPhone के ऊपर शुरू हो चुकी है। अगेन ब्लर दिखा रहा है क्योंकि हम फेस टाइम कॉल में हैं। इधर से हम बाहर निकल जाते हैं, इसको बंद कर देते हैं। अब आईपैड की स्क्रीन यहाँ पे आ गई है, इसको हमने बड़ा कर लिया। अब यहाँ पे हमको अगर सामने वाले को बताना है कोई चीज करके तो वो भी हम कर सकते हैं, जैसे हमने आईपैड से iPhone पे किया था। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेंगे, इसको साइड में कर लेंगे। इसमें थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन आप कर सकते हैं छोटी स्क्रीन होने की वजह से। यहाँ पे देखिए एनोटेशन आ गया। यहाँ पे मैं इस तरीके से अगेन ये एरो बना के बता सकता हूँ। यहाँ पे मैं अगर जूम इन जूम आउट करना चाहता हूँ तो वो भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे मुझे अपने iPhone के ऊपर आईपैड को टच से कंट्रोल करने का ऑप्शन फिलहाल देखने नहीं मिल रहा है, तो मुझे यहाँ पे बस एनोटेशन का ही ऑप्शन देखने मिल रहा है iPhone टू आईपैड। लेकिन जब iPhone की स्क्रीन आईपैड पे हम लेके आते हैं तब वो ऑप्शन देखने यहाँ पे मुझे मिल रहा है। तो कैसा लगा दोस्तों ये आपको shareplay वाला Remote Control वाला फीचर iOS 18 और iPadOS 18 बीटा 2 के अंदर, मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। और अगर आपने अभी तक iPhone mirroring वाला वीडियो नहीं देखा मैक ओएस वाला, तो उसको जरूर चेकआउट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक आपको पिन मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका वीडियो पसंद होगा। पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.